चलिए सबसे पहले आपको सीधर ये चलते हैं प्रधान मंत्री नरींद्र मूदी की विडियो कान्फरेंसिंग में वो अपनी महनत और हुनर से अपने गाउं के विकास के लिए कुछ करना चाहते हैं वो जब तक अपने गाउं में हैं अपने गाउं को आगे बढ़ाना चाहते हैं अपने गाउं को कुछ देना चाहते हैं मेरे स्त्रमिक साथियों देश आपकी भावनाओं को भी समझता है और आपकी जरूरतों को भी समझता है आज खगडिया से शुरू हो रहा यह गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान इसी भावना इसी जरूरत को पूरा करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है बिहार, उत्तरप्रदेश, जारखन, ओडिसा, मद्दप्रदेश और राजस्तान इन छे राज्यों के 116 जिलों में यह अभ्यान पूरे जोर सोर से चलाया जाएगा हमारा प्रयास है कि इस अभ्यान के जरीए स्रमीकों और कामगारों को गर के पास ही काम दिया जाए अभी तक आप अपने हुनर और महनत से शहरों को आगे बढ़ा रहे थे, शहरों को चमका रहे थे, शहरों का भला कर रहे थे अब अपने गाउं को अपने इलाके को आगे बढ़ाएंगे और सातियों आप ये जानकर हरान रह जाएंगे कि मुझे इस कारकम की प्रेणा कहां से मिली मैं आपको एस सिक्रेट बता देता हूँ मुझे इस कारकम की प्रेणा कुछ सरा मिली वैसे मुझे आज एक और भी खुशी खबरी में विली, मुझे बताया गया है कि परसों से पटना में कोरोना टेस्टिंग के एक बड़ी आधुनिक टेस्टिंग मशीन भी काम शुरू करने वाली है. इस मशीन से करीब करीब पंदरा सो टेस्ट एक ही दिल में करने संभव होंगे. इस टेस्टिंग मशीन के लिए भी बिहार के लोगों को मैं बढ़ाई देता हूँ. इस कारकम में जूड रहे केंद्रिय मंत्री मंदर के मेरे साथ ही अलग-अलग राज्यों के सनमानिय मुक्यमंत्री महोदय, आधन्य नितिश बाबू, और सोक गहलोज जी, सिवराज जी, योगी आतित्यनाज जी, उपस्तित साउंसद और विधायक, और सभी अधिकारिगा और टेकनोलोजी के जरिये देश को सेंकडों गाउं से जुड़े मेरे करमठ, कामगार साथियों, आप सभी को फिर से मेरा रवश्कार, आज का दिन बहुत अईतिहासिक है, आज गरीब के कल्यान के लिए, उसके रोजगार के लिए एक बहुत बड़ा अभियान शुरू हुआ है, यह अभियान समर्पित है, हमारे स्रमिग भाई बहनों के लिए, हमारे गाउं में रहने वाले नवजवानों, बहनों, बेटियों के लिए, इन में से जादा तर वो स्रमिग हैं, जो लॉकडाउन के दोरान, अपने घर वापस लोटे हैं, वो अपनी महनत और हुनर से, अपने गाउं के विकास के लिए, कुछ करना चाहते हैं, वो जब तक अपने गाउं में हैं, अपने गाउं को आगे बढ़ाना चाहते हैं, अपने गाउं को कुछ देना चाहते हैं, मेरे स्त्रमिक साथियों, देश आपकी भावनाओं को भी समझता हैं, और आपकी जरुरतों को भी समझता हैं, आज खगडिया से शुरू हो रहा यह गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान, इसी भावना, इसी जरुरत को पूरा करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है, बिहार, उत्तरप्रदेश, जारखन, ओडिसा, मद्दप्रदेश और राजस्तान, इन छे राज्यों के 116 जिलों में यह अभ्यान पूरे जोर सोर से चलाया जाएगा, हमारा प्रयास है कि इस अभ्यान के जरिये स्रमीकों और कामगारों को गर के पास ही काम दिया जाए, अभी तक आप अपने हुनर और मेहनत से शेहरों को आगे बढ़ा रहे थे, शेहरों को चमका रहे थे, शेहरों का भला कर रहे थे, अब अपने गाउं को, अपने इलाके को आगे बढ़ाएंगे, और साथियों आप ये जानकर हरान रह जाएंगे कि मुझे इस कारकम की प्रेरणा कहां से मिली, मैं आपको ये सिक्रेट बता देता हूँ, मुझे इस कारकम की प्रेरणा कुछ सरमिक साथियों से ही मिली, कामगार भाईयों से ही मिली है, साथियों मैंने मीडिया में इस लॉकडाउन के दर्म्यान एक खबर देखी थी, ये खबर उत्तर प्रदेश के उन्नाव से थी, तो ये जो शहर से स्रमिक बापिस आये थे, उनको वहां रखा था, उस समय ज़्यादा तर दक्षिन भारत से जो स्रमिक थे, वो आये थे, हैधराबाद से आये हुए थे, और इन स्रमिकों को रंगाई, पुताई और पीओपी के काम में वो उनकी माश्टरी थी, अब वो कॉरंटाइन में थे, और वो अपने गाउं के लिए कुछ करना चाहते थे, तो उन्होंने सोचा कि ऐसे पड़े रहेंगे, दो टाइम खाते रहेंगे, उसके बज़ाएं, हम जो जानते हैं, कुछ हमारे हुनर का उप्योग करिए, और देखिए, उन्होंने उस सरकारी स्कूल में, कॉरंटाइन स सेंटर में रहते हुए, इन हमारे स्रमीक भाई बहनों ने अपने हुनर से उस कुल का ही कायकल्प कर दिया, लोकडाउन के समय उसकी रंगाई पोताई करके बढ़िया बना दिया, मेरे स्रमीक भाई बहनों के इस काम को जब मैंने जहना, उनकी देशभक्ती को, उनके काउशल ने मुझे, मेरे मन को एक प्रेणा दी, उसी मेंसे मुझे आइडिया आया, कि ये कुछ करने वाले लोग है, और उसी मेंसे इस योजना का जन्म हुआ है, आप सोचिये, कितना टैलेंट इन दिनों वापस अपने गाउन लोटा है, देश के हर शहर को गती और प्रगती देने वाला श्रम, हुनर, जब खगडिया जैसे ग्रामिन इलाकों में लगेगा, तो इससे बिहार के विकास को भी कितनी नई उर्जा मिलेगी, नई गती मिले साथियों, गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान के तहट, आपके गाउं के विकास के लिए, आपको रोजगार देने के लिए, पच्चास हजार करोड रुपी खर्च किये जाने हैं, इस राच्ची से गाउं में रोजगार के लिए, विकास के कामों के लिए, करीब पचीस का आरेक्षेत्रों की पहचान की गई है। एक पचीस काम या एक प्रकार से प्रजिक्ट पचीस प्रोजेक्स ऐसे हैं जो गाउं की मुलभुत सुविदाओं से जुड़े हैं। जो गाउं के लोगों के जीवन को बहतर बनाने के लिए हैं। आपको करने का आउसर मिलेगा। अब जैसे खगडिया के तेलिहार गाउं में आज से आंगनवाडी भवन, सामुदाइक साउचालाय, ग्रामिन मंडी और एक कुवा बनाने का काम शुरू किया जा रहा है। इसी तरह हर गाउं की अपनी अपनी जरूरते हैं। इन जरूरतों को अब गरीब कल्यार रोजगान अभ्यान के माद्यम से पूरा किया जाएगा। इसके तहट अलग-अलग गाउं में कहीं गरीबों के लिए पक्के घर भी बनेंगे, कहीं व्रक्षा रोपन भी होगा, कहीं पशुओं को रखने के लिए शेड भी बनाए जाएंगे, पीने के पानी के लिए ग्राम सबाओं के सहयोग से जल जीवन मिशन को भी आगे बढ़ाने का काम किया जाएगा। पुचायद भवन भी बनाए जाएंगे, साथियों ये तो वो काम है जो गाओं में होने ही चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ इस अभियान के तहट आदूनिक सुविधाओं से भी गाओं को जोड़ा जाएगा। अब जैसे शहरों की तरह ही गाओं में भी हर घर में सस्ता और तेज इंटरनेट होना जरूरी है। जरूरी इसलिए ताकि गाओं के हमारे बच्चे भी अच्छे से पढ़ लिख सकें। गाओं की इस जरूरतों को गरीब कल्यान रोजगार अभियान से जोड़ा गया है। देश के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है जब गाओं में शहरों से ज़्यादा इंटरनेट इस्तमाल हो रहा है। गाओं में इंटरनेट की स्पीड बढ़े, फाइबर, केबल पहुंचे, इससे जुड़े कारिय भी होंगे। साथियों, ये साब, ये सारी योजना आए, ये काम करेगा कौन? गाओं के ही लोग करेंगे। मेरे जो स्रमीच साथी साथ में जुड़े हैं, आप लोग ही करेंगे। चाहे मद्दूर हो, मिस्त्री हो, मट्रियल बेचने वाले छोटे दुकानदार हो, ड्राइवर हो, प्लंबर हो, इलेक्रिशन हो, मेकेनिक हो, हर प्रकार के साथियों को, रोजगार का इसमें आउसर है। जो हमारी बेहने हैं, उनको भी स्वयम सहायता समुओं के माद्यम से भी जोड़ा जाएगा। ताकि वो अपने परिवार के लिए अतिरिक्त साधन जुटा सके। साथियों, यही नहीं, आप सभी समिकों, आप सभी के हुनर की मैपिंग की भी शुरुवात की गई है। यानि कि गाउं में ही आपके हुनर की पहचान की जाएगी, ताकि आपके कौशल के मताबिक आपको काम मिल सके। आप जो काम करना जानते हैं, उस काम के लिए जरुरत मन्त खुद आपके पास पहुँच सकेगा। साथियों, सरकार पूरा प्रयास कर रही हैं कि कोरोना महमारी के समय में आपको गाउं में रहते हुए किसी से कर्ज न लेना पड़े, किसी के आगे हाथ न फैलाना पड़े। गरीब के स्वाबिमान को हम समझते हैं, आप स्रम एव जैते, स्रम की पूजा करने वाले लोग हैं, आपको काम चाहिए, आउसर चाहिए, रोजगार चाहिए, इस भावना को सर्वोपरी रखते हुए ही सरकार ने इस योजना को बनाया है, इस योजना को इतने कम समय में लागू किया है, इससे पहले आपकी और देश के करोडों गरीबों की ततकालिक जरुरतों को पूरा करने के लिए भी सरकार ने लोगडाउन के प्रारम में तुरंट एक के बाद एक कदम उठाए थे, आत्म निर्भाज भारत अभ्यान की शुरुवा थी, प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना से हुई थी, और मुझे बराबर याद है कि जब शुरू में हमने गरीबों के लिए इतनी योजना ये लाए तो चारे तरफ चिलना हट शुरू हुई थी, उध्योगों का क्या, व्यापार का क्या, MSM का क्या, सबसे पहले ये करो, बहुत लोगों ने मेरी आलोचना की थी, लेकिन मैं जानता हूँ, इस संकट में गरीब का हाथ पकड़ना प्रास्मिक्ता थे देरी, और इसलिए हमने सबसे पहले गरीबों पर बल दिया था, इस योजना पर कुछी सप्ता के भीतर करीब करीब पौने दो लाग करोड रुपे खर्च किये गए, इन तीन महिनों में असी करोड गरीबों की थाली तक राशन दाल पहुंचाने का काम हुआ, राशन के साथ साथ उन्हें गैस सिलिंडर भी मुप्त दिये गए, इसी तरह, बीज करोड गरीब माता औ बहनों के, जनदन खातों में, दस हजार करोड रुपे से अधिक सीधे ट्रांसफर किये गए, गरीब बुजूर्ग माता औ बहनों और दिब्यांक साथियों के लिए, एक हजार रुपिय के सहाय ताभी सीधे उनके खातों में भेजी गई सोचिए अगर गर गर जाकर आपके जन दन खाते न खुलवाए गए होते मोबाइल से इन खातों और आधारकार को जोड़ा नहीं होता तो यह संभव होता क्या है इतने कम समय में रुपिय योजना है पहुंचती क्या और पहले का समय तो आपको भी याद है क्या होता था पैसे उपर से चलता था तो आपके नाम से ही चलता था लेकिन न कभी वो आप तक पहुंचता था न कभी वो पैसा आपका होता था पता नहीं कहां चला जाता था कहां गायब हो जाता था अब ये सब बदल रहा है आपको सरकारी दुकान से अनाज की दिक्कत न हो इसके लिए एक देश एक राशनकार योजना भी शुरू की गई है जानी की अब हमारे गरीब भाई बहन एक ही राशनकार पर देश के किसी भी राज्य में किसी भी शहर में अगर उनको वहाँ जरूरत है तो वहाँ भी राशन ले सकेंगे साथियों, आत्म निर्भर भारत के लिए आत्म निर्भर किसान भी उतना ही महत्पून है लेकिन इतने वर्षों से हमारे देश में कृसी और किसान को बेवज़े के नियमों और कानूनों से बांग कर रखा गया था। अपनी फसल को स्टोर कर सकता है या नहीं कर सकता है। ये भी तै करने का अधिकार किसान को नहीं दिया गया था। इस तरह के बेदभाव वाले कानूनों को हमने दो सप्ता पहले खत्प कर दिया है। अब आप कहां फसल बेचेंगे ये सरकार तै नहीं करेगी। बाबू लोग अधिकारी लोग तै नहीं करेंगे। बलकि आप मेरा किसान खुद तै करेगा। अब किसान अपने राजी के महार भी अपनी फसल बेच सकता है। और किसी भी बाजार में बेच सकता है। अब आप अपनी उपज का अच्छा दाम देने वाले व्यापारियों से, कम्पनियों से सीधे जुर सकते हैं। उन्हें सीधे अपनी फसल बेच सकते हैं। पहले जो कानून फसल के स्टॉक करने पर रोक लगाता था, अब उस कानून में भी परिवर्तन कर दिया गया है। साथियों, आत्म निर्भर धारत पैकेज में किसानों की फसल रखने के लिए कोड स्टोरेज बने, किसानों को सीधे बाजार से जोड़ा जाए, इसके लिए भी एक लाग करोड के निवेश की गोश्णा की गई है। जब किसान बाजार से जोड़ेगा, तो अपनी फसल को जादा दामों पर बेचने के रास्ते भी खुलेंगे। आपने आत्मंदिर भर भारत अभ्यान के तहट एक और फैसले के बारे में भी सुना होगा। आपके गावों के पास कस्बों और छोटे शहरों में स्थानिये उपज से अलग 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 उत्पाद बने, पैकिंग वाली चीजें बने, इसके लिए उद्योग समूब बनवाएं गयाएंगे। इसका बहुत बड़ा लाप किसानों को होने जा रहा है।